क्या आप लोग काजल राघवानी और पवन सिंह की जोड़ी को फिर से देखना चाहते हैं? अगर देखना चाहते हैं तो भाई ये आपकी मुराद बहुत जल्दी पूरी होने वाली है, क्योंकि काजल राघवानी ने खुद कंफर्म किया है कि वो पवन सिंह के साथ एक फिल्म में नज़र आने वाली हैं। अभी फ़िलहाल काजल राघवानी एक छत्तीसगढ़ी फिल्म की मुहूर्त पर गई और वहाँ पर उन्होंने कहा कि फ़िलहाल के लिए तो मैं अभी रितेश पांडे के साथ काम कर रही हूँ, लेकिन मैं जल्द ही पवन सिंह के साथ काम करती हुई नज़र आऊँगी। पवन सिंह और काजल राघवानी की जोड़ी सुपरहिट जोड़ी मानी जाती है। इनकी जोड़ी के लिए आप ये कह सकते हैं ये भोजपुरिया दर्शकों की एक चहेती जोड़ी है और इस जोड़ी ने अभी तक कोई भी फ्लॉप फिल्म नहीं दी है। जितनी भी फिल्में दी है सारी सुपरहिट फिल्में ही दी हैं। और तो और काजल राघवानी ने एक बार पिछले साल के इंटरव्यू में ये कहा था कि उन्हें पवन सिंह के साथ जितनी भी फिल्में की हैं उन फिल्मों ने उन्हें सुपरस्टार बनाया है। या यूँ कह लें कि पवन सिंह की वजह से आज वो सुपरस्टार हैं। भले ही खेसारी के साथ फिल्में उन्होंने बहुत सारी की हैं, लेकिन असली पहचान तो उन्हें पवन सिंह के गाने छलकत बा हमरो जवनिया से मिली और उसी से भोजपुरी इंडस्ट्री में उनका कैरियर चमका और उन्हें पहचान भी मिली। यहाँ तक कि काजल राघवानी के ये बयान देने के बाद खेसारी लाल यादव के फैंस के निशाने पर आ गई थी। काफ़ी ट्रोलिंग हुई थी, भला बुरा कहा गया था, एहसान फरामोश तक कह दिया गया था काजल राघवानी को। लेकिन इससे काजल राघवानी को फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि काजल राघवानी ने आलोचनाओं को भोजपुरी इंडस्ट्री में झेलना सीख लिया है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।